आज के इस वीडियो में हम एक बहुत ही simple और बहुत ही famous problem को discuss करने जा रहे हैं यह problem है कि write a C program to check whether a number is even or odd हमें क्या करना है कि एक C program लिखना है यह check करने के लिए कि दिया गया number even है यह odd है बताब user हमें एक number देगा and हमें check करना है कि वो number even है यह odd है अब even number वो कौन से number होते हैं even number वो number जो two से divide हो जाएं वो number even कहलाते हैं और जो number two से divide ना हो वो क्या कहलाते हैं odd number कहलाते हैं अब हम कैसे check करेंगे कोई number two से divide हो रहा है कि नहीं हो रहा है तो user द्वारा दिया गया number अगर उसका हम module operation करें 2 के साथ अगर हमारा जो remainder है वो 0 आता है तो हम बोलिंगे कि ये number जो है वो divide हो जाएगा 2 से और ये number even होगा otherwise ये number जो होगा odd होगा simple सा program इसे simple program कोई होई नहीं सकता user ने हम एक number दिया हमने इस number का 2 के साथ modulus किया आपको पता है कि जब भी हम किसी number को किसी number साथ modulus करते हैं तो हमें ये पर चलता है कि remainder क्या मिलेगा जब हम end को 2 से modulus करेंगे तो हम remainder मिलेगा अगर remainder 0 है इसका मतलब कि वो number 2 से divide हो चुका है तो हम यहाँ पे ये जो operator मैंने लास्ट वीडियो में बताया था इस operator को कहते हैं comparison operator comparison comparison मतलब होता है तुलना करना हम क्या कर रहे है LHS जो हमारे left hand side में है और जो हमारे right hand side में उसके हम तुलना कर रहे है कि दोनों बराबर है कि नहीं है अगर बराबर है तो यह statement क्या है यह जो condition है यह true हो जाएगी और यह जो if block के अंदर जो भी statement होगा वो execute हो जाएगा ओके आप single equal to और double equal to में बहुत ध्यान से हमेशा ध्यान रखिएगा कि single equal to मतलब होता है assignment operator assignment assignment मतलब assign कर रहे हैं जैसे हमने लिखा अगर बराबर है तो हमें कुछ करना है अगर बराबर नहीं तो हमें कुछ करना है जब भी आप comparison operator यूज करेंगे तो आपको यह if के अंदर ही यूज करना है जब आप if के अंदर ही उज करेंगे तभी सब कोई sense बनेगा अगर आप बिना if के आप इसको use करेंगे तो sense नहीं बनेगा I hope कि आपको assignment operator और comparison operator में difference समझ में आ गया होगा और आपको यह भी समझ में आ गया होगा कि model operator क्या होता है यह modulus operator क्या होता है अगर आप खुछ से भी कोशिश करेंगे तो आप यह program लिख सकते हैं लेकिन for the sake of completeness मैं यह program आपको लिख के दिखाता हूँ अगर आपको अभी समझ में नहीं है तो अभी program देखिए आपको समझ में आ जाएगा मैंने अपनो code blocks open कर लिया है अब मैं क्या करूंगा इसमें यह चेक करने के लिए program लिखूंगा कि user ने जो number दिया है वो even है की please enter a number मैंने user को बोला कि एक number एंटर करिए अब user ने number एंटर किया तो मैंने उसको number को receive करने के लिए मैंने scanup यूज किया और percentage d के specified यूज करते हुए मैंने n को receive कर लिया अब मुझे check करना है user ने जो number दिया है वो even है या odd है तो मैंने उस number को 2 के साथ modulus किया अगर यह condition सही होती है तो मैं print कर दूँगा क्या print कर दूँगा कि the number is even और अगर यह condition गलत होती है तो मैं else में जाओंगा और else में जाके मैं print कर दूँगा जा प्रिंट कर दूँगा the number is odd print कर दूँगा the number is odd ओके मैं यहाँ पे उस lesson लगाएता हूँ ताकि जो लास्ट में लाइन आती है वो थोड़ा दूर हो जा तो अतना output जो है उस समझ में आए कि क्या आया है अब मैं इसको रण करता हूँ इस program को रण करने के बात देखें यह message आ रहा रहा please enter a number तो मैंने एक number एंटर किया मालीजे की 8 तो the number is even ओके मैं अब एंटर करूँगा एक odd number तो मैंने मालीजे एंटर किया 7 तो the number is odd ओके तो आईगेस यह program आपको समझ में आया होगा लेकिन फिर भी आपको कोई doubt है तो please मुझे ब it's for watching